हेलो गाइज, वेलकम बेक टो फिट ड्राइब, मैं आपका अपना दोस्त बानु परताब तो भाई जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं हूँ इस वफ्त गाड़ी में अभी-अभी चेक आउट करके निकले हैं होटल से क्योंकि रात में बाबा बद्रिविशाल के दर्शन करके हम नीचे आगे थे भाई, जो सीमट से भी तकरीवन 12-15 किलोमेटर नीचे आके स्टेक किया था, हमने 12-12 बज़ गे थे हमको, तो जश्ट अभी वहाँ से चाय पी के निकले हैं, और नास्ता देखना भाई, क्या कर र बताय कर लें, उसके बाद किसी बढ़िया से उटल पर रुके नास्त अगयरा करेंगे, देन उसके बाद निकलेंगे हम हरिदवार या रिशी केस, तो वहाँ देखते हैं, अगर टाइम मिला, तो भाई, राफ्टिंग अगयरा करेंगे, सब आपको दिखाएंगे, बाकी ब तो भाई, टेड़ घंटे के तकरीबन ड्राइविंग के बाद, काड़ी को कर दिया है, पार्क, ओ भाई, बहुत तरद होना है बोड़ी में, और अब रुके हैं भाई, होम टाउन, कैफे एंड रेस्टरेंट पर, इस पर, क्योंकि हम जब भी आते हैं न भाई, तो इसी प अब देखते हैं भाई, कुछ खाएंगे, फियांगे, करेंगे ओडर, भाई, अब आ गया हमारा खाना, पहले मंगा थे फ्राइड राइस, और भाई, इसको देखके तो समझे जाओ, इसके तो चिल्ली पटेटो आए है, बहुत दिनों मिले, और हमने मंगा है भाई, लच् आएगा, जैसे भी आए, तो मैं इनका काड़ अगेर दिखा देता हूँ, आपको, भाई, खाना, खाना, आपको मज़ा आजाएगा, भाई, खाना, पीना हो गया है, यह देखो, और अब चल रहे हैं, बिलिंग की बारी, और भाई, इस होटल की लोकेशन देखने, बाई, आपको जबरदस्त व्यू है, वाँ, मज़ा गया भाई, व्यू में भी, और खाना पीना भाई, बहुत ही बडिया खाना था, तो भाई, बिल दे तो एक वर भाई, बिल, यह एक बज़ावा श्रुकेशन माता हूँ, यह दंद प्रिया मैंचन थी, दंद प्रिया, किस नाम तो भाई जो भी मेरा भाई के दार्नाथ बदिनाथ आ रहा है तो आओ और यहां खाना का आओ भाई खाना एक नमगर बिला है बढ़िया और वैसे भी कोई दिक्कत नहीं है आप आओ रुपो और अपना-पना फीड़ बैट जरूप देना भाई मैं तो आपको देही रहा हू खाना हमें तो भाई बहुत बढ़िया लगा तो आप भी आना और इबर खाना पेस्ट करता है तो भाई फिर भी मैंने एक बड़ आपको एडरस दिखाई दे रहा हूँ ठीक है यह भाई का कार्ड है इक बड़ देख लेना अगर आपको एडरस ना मिले तो एक कार्ड तो भाई अभी अभी जस्ट हम जा रहे थे रिसी केस से जो हरिद्वार के लिए राजजी नेशनल पार्क में से जो अंदर से एक रोड जाता है तो वहाँ से जा रहे थे और अंदर जैसे ही जंगल में से होके गुजरे सामने देखो भाई कोन है मिस्टर गजराज पिरधान जी आ चुके हैं बीच रोड पे मिस्टर गजराज पिरधान जी के चक्कर में सारे गाड़ियों का काफिला रुका पड़ाई ये देखो सब कैसे देख रहे हैं कजराज महराज लिकड़ जाएं तो हम आगे जाएंगे जब तक यहीं खड़े रहेंगे जब तक कोई नहीं जा सकता क्योंकि आगे हमां की जंगली आति हो खतरनाग आती है और आभी एक सथपहर करनाम कर रखा इन Hashtag Khayara कि नहीं तुम्हें कैसे पता कि यहीं है आपके सामने की बाद है तो तो भाई देख लो इतना बुरा हाल है खर बुरा हाल क्या भाई जंगली आती है जंगली में तो भाई ऐसे ही होता है अब भाई वेट कर रहे हैं सब के भाई निकल जाए तो आगे जाएं अदरवाई तो वेट करने का लावा कोई और आप्शन है ही नहीं जंगल में आपको दिखरा हो जूम करके देखो भाई आप गौर से देखना अंदर जा चुका है भाई अब पहुंच चुके हम हरीद्वार हर की पैड़ी वापस से शुरुवात में जवाए थे जब भी रुके थे सुबह के तीन बजे देन अभी बजे है साड़े साथ शाम के तो अब जा रहे हैं भाई हम गंगा सनान करने क्यूंकि जब हम पहले दिन आये थे उस दिन तो भाई सुबह के बजे हुए थे तीन और भाई खंड इतनी हो रखिए थी खंडी हवा चल रही थी तो भाई नाने का करा नहीं मन मगर अब जा रहे हैं भाई गंगा सनान करने और नहाएंगे मस्त तरीके से तो भाई कपड़ अपने उतार के रैडियों गए है यह देखो कपड़े लेर लगा दिया है पूरा अब सब्सक्राइब कर भाई कोई वाद नहीं सब्सक्राइब तो था आप मामा के आप यह तो और अजिव कर दो दो था कि अजिए अजिए बीटे साफिभा ज़ने पस्राइब कर अफिए मेरा नाच वाई प्लाइं अब लागार वगया है तो रेडी होके चंडरे वाई ठुछ चूप आधा रेना है और वाई लेना है और वाई वाई गंगा जल अटाटी वगहर लेने घर के लिए वन लेते चलना है चोटे वोटर समान देखेंगे भाई अधर के लिए खरीदते ह भूक लगिए दुपैर काई वही खाना खाया जो आपको दिखाया था उसके बाद कुछ खाएंगे दियेंगे जब चलेंगे आगे भाई बहुत ही तेर बाद सही बताऊ तो कम से कम दो घंटे की ड्राइविंग के बाद अब जाके स्टॉप पर रुके हैं और यह भाई को इ यह लास्ट यह रहे थे तब भी इसी पर रुके थे खाना खाया था खाना ठीक था तो इसलिए भाई पीच में दो घंटे से ड्राइव कर रहा हूं तकरीबन तेड़ सो किलो मीटर के आसपास हमने तय कर लिया है तो अब इस पर रुकेंगे और खाना खाएंगे अभी वज दूर वगर चलेगे थे तो भाई खाना वगर खा लिया है तो अब जा रहे हैं भाई गाड़ी में और अब रुकेंगे सीधा घर की तरफ क्योंकि भाई इस टाइम हो रहे हैं रात के साड़े बारा तो भाई अब निकलते तेड़ सो किलो मेटर के आसपास बचा है तैन तो भाई फाइनली रात के धाई वजे हैं और घर पहुंच गया हैं गाड़ी खड़ी कर दिया बाहर और गेट खुलवा दिया है भाई अंदर चलते हैं गेट वगरे लॉग कर दिया है और भाई एक चीज दिखाता हूँ आपको ये गेट मैंने इसलिए खोला था ये देखो भाई कमरे में गोस्ते ही कैसे पड़ गे हैं चद्धर तान तान के ये देखो तीन माहा से ये और एक दूसरे रूम में गया भाई आते ही पड़ गे हैं पिने ना कुछ भी हो तो भा हुने दीन होने वाले हैं आज को लोग करते हैं जहीं प्रेंड मिलते हैं आप से नेक्स्ट लोग में तब तक के लिए राम राम